नमस्कार दोस्तों, Arallywood पर आप सभी का स्वागत है। दोस्तों एक बहुत बुरी खबर है यार, बैड न्यूज़ है, एक बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो को ध्यान से देखिएगा। ये सिचुएशन आप सभी लोगों के साथ भी हो सकता है। Loan moratorium, moratorium extension, restructuring के बाद जो सीन क्रिएट हो रही है, ध्यान से देखिएगा दोस्तों, बहुत बुरी खबर हम बता रहे हैं, ध्यान से देखिएगा। घर नीलाम हो गया, इसका सिचुएशन बहुत गंभीर है। एनपीए की सख्त कार्रवाई करी गई है दोस्तों, बहुत बड़ी खबर बता रहे हैं आपको। वीडियो को ध्यान से देखिएगा क्योंकि आपको मालूम है मैं जो भी बात करूँगा प्रूफ के साथ बात करूंगा, बिना प्रूफ के साथ कोई बात नहीं करेंगे। ध्यान से देखिएगा, RBI की ब्रेकिंग खबर है। RBI का loan moratorium, moratorium extension, restructuring, NPA सब के ऊपर बात होने वाली है। वीडियो को मिस मत कीजिएगा। आपसे हाथ जोड़कर रिक्वेस्ट है, यदि आपने वीडियो को मिस कर दिया आपके साथ भी इस तरह की कार्रवाई की जा सकती है बैंक, एनबीएफसी या जहां से भी Loan लिया है वह उसके द्वारा। ध्यान से देखिएगा। साथ ही साथ बात करेंगे दोस्तों, यदि आप Arallywood पर फर्स्ट टाइम वीडियो देख रहे हैं और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो यहाँ से सब्सक्राइब कर लीजिए, सब्सक्राइब करके ऑल नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिएगा, वीडियो को लाइक कर लीजिए, शेयर कर लीजिए, कुछ जो पूछना हो कमेंट। देखिए सबसे पहले यहाँ इधर पर लीजिएगा, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में सारा चीज़ है, स्टार्ट कर लिया, एफिलिएट वगैरह वेबसाइट पर दिया हुआ। चलो जी, सबसे पहले खबर क्या है दोस्तों, खबर देखिए हम लोगों ने स्क्रीनशॉट लगाया यार, कई सारे मल्टीपल कमेंट्स आ रहे हैं, ईमेल भी आ रहे हैं लोगों का, ठीक है जी। आप ही लोग कमेंट करो यार, लंबे लंबे कमेंट लिख लिख रहे हो, इसके पीछे का रीज़न क्या है? आप लोग एक कमेंट लिखने में यदि मान लो पाँच छः लाइन का भी लिखोगे, कम से कम आपको दस मिनट तो लग ही जाएगा यार। इतना टाइम दे रहे हो मतलब समझ रहे हो, बड़ी आप अपनी समस्या गंभीर से लिख रहे हो। ये देखिए कमेंट हमारे पास कई सारे हैं, लेकिन जो कुछ इंपॉर्टेंट कमेंट है ये कमेंट हम लोगों ने लिया है। वीडियो को बिल्कुल ही मिस मत कीजिएगा दोस्तों। देखिए यहाँ पर हम लोगों के पास मेल आई हुई है, आज का ही मेल है यार, ये देखिए हम लोगों के पास, और उसका हम लोगों ने स्क्रीनशॉट लगवा दिया है, ठीक है। ये देखिए, ठीक है जी, देखिए ये कमेंट के कितना है, नौ बज के नौ बज के नौ मिनट का है। और इधर देखो, इधर देखिए सबसे पहले इसका समस्या बड़ी गंभीर है यार, जो नितिन गडकरी साहब वाली जो वीडियो आई थी आज का, इसी में है। इसी में एक मैम है, मिस स्वाति, मिसेस स्वाति मैम का है ये कमेंट है। इसमें इसका कमेंट में ये समझ लीजिए, फिर अभी बात करेंगे। इसका जो घर को दोस्तों एनपीए की कार्रवाई करके यहाँ पर बैंक ने पोजीशन ले लिया और फिर घर को क्या कर दिया, नीलाम भी कर दिया। अब ये किराए पे रह रही है। समझ लो बात को, कितनी यदि आप अपनी मेहनत का पैसा से कमा कर घर लेते हो, Loan लेते हो, Loan मिलता है और उस घर को प्यार मोहब्बत से सजाते हो, घर में देखते हो ना जब लोगों का घर हो जाता है तो कितने प्यार से उसको घर में डेकोरेशन वगैरह करते हैं, और फिर जब वो घर आपका नीलाम हो जाए, समझ रहे हो बात को, इसका कई सारे इशूज है यार, क्या बताया जब अभी बात करेंगे आगे, मिस मत करना यार, पूरा कमेंट पढ़ने वाले हैं, इसका भी है और दूसरा इसका समाधान भी बताएंगे। साथ ही साथ इसके बाद दूसरा कमेंट है दोस्तों बन बनारसी लाल जी का, बनारसी लाल साहब का है। इसका Hdfc bank से Loan Loan है, ये बोल रहे हैं ये सरकारी गवर्नमेंट एम्प्लॉई है और लॉकडाउन, ये भी इसके ऊपर भी बातें करेंगे, ठीक है। अब देखिए जिसका भी Loan चल रहा है, Credit Card चल रहा है, चाहे सिक्योर Loan हो अनसिक्योर Loan हो, ठीक है, सभी लोग सीरियस हो जाओ, ठीक है। बैंक के ऊपर सारे पावर हैं, सरफेसी एक्ट सिक्योर और सिक्योर Loan वाले तो समझ ही जाओ, जो बैंक को बैंक ही सारा कुछ है, ठीक है। और मिल बैठ के बैंक से ही सारा कुछ आपको मामला कोर्ट में भी जाओगे तो याद रखिएगा आपको वहाँ भी पैसा खर्च होगा, ध्यान रखिएगा। यदि आपके पास जितना पैसा कोर्ट में खर्च करने के लिए है उतना Loan वाले से मिलजुल के बात करके मामला ख़त्म कर लो, जो भी हो रहा है, ठीक है। इसीलिए मैं ध्यान सुनेगा जो मैं बात बता रहा हूँ, ठीक है। दूसरी बात जो जो आपके अंडर में है उसकी बात करूँगा। और सबसे पहले बात करते हैं दोस्तों, यदि आपका Loan Moratorium Credit Card से रिलेटेड ज़िंदगी में किसी तरह की समस्या है तो हम लोगों का अर्निंग प्रोग्राम प्रोग्राम ज्वाइन कर लो, अर्निंग को अर्निंग का कोर्स ले लो। 599 से स्टार्ट है। इसमें यूट्यूब से रिलेटेड जितनी भी सर्विसेज है, आपका चैनल वगैरह हो गया, प्रमोशन हो गया, ये सब भी हम लोग दे देंगे और यूट्यूब से अर्निंग का सपोर्ट भी मिल जाएगा, साथ ही साथ हम लोग प्रमोट भी कर देंगे। आप कैसे कैसे ले सकते हैं, ज्वाइन कर सकते हैं, या ये ध्यान देखिएगा। यहाँ पर सारे कोर्सेज दिया हुआ है यार, आप लोग ये कर लीजिए, पढ़ लीजिएगा इसको, ठीक है, सारा सपोर्ट इधर मिलेगा। दूसरी बात क्या करते हैं, पेमेंट कैसे कर सकते हैं, पेमेंट पेमेंट का ऑनलाइन लिंक दिया हुआ है, यहाँ से देखिए ऑनलाइन लिंक दी हुई है, व्हाट्सअप करिएगा, व्हाट्सअप कर लीजिएगा, व्हाट्सअप पर आ जाएगा। यदि व्हाट्सअप नहीं करते हैं तो डायरेक्ट यहाँ से कर, लेकिन ध्यान रखिएगा फ्री में कुछ भी नहीं, फ्री वाले सारे चीज़ बंद हो चुका है। अब देखिए यहाँ पर ये क्या है, यहाँ लिंक दिया हुआ है, इस पर कर लीजिएगा, अपना डिटेल्स सबमिट करके पेमेंट कर लीजिए। पेमेंट सक्सेसफुल होने के बाद आपको मैसेज आ जाएगा, ऑटोमेटिक मैसेज आ जाएगा विद इन सेकेंड। उसके बाद आपके पास ईमेल भी आ जाएगा और उसके बाद हम लोग की तरफ से कॉल भी आ जाएगा और हम लोग आपको सारा सपोर्ट प्रोवाइड कर देंगे। यूट्यूब चैनल वगैरह हम लोग बताते हैं यार, खोल लो, खोल लो यूट्यूब चैनल। अभी जो मैं बात बता रहा हूँ, नहीं तो ज़िंदगी भर पछताते रहोगे, फिर बोलना Arallywood सर ने मैंने आपकी बात नहीं मानी इसीलिए मैं आज पछता रहा हूँ, ठीक है जी। ये बात होगी। दूसरी बात आप क्या कर सकते हैं, यहाँ से पेमेंट का सारा ऑप्शन, कोई भी ऑप्शन कर लो, इधर से हम लोग ऑटोमेटिक कॉन्टैक्ट कर लेंगे, ठीक है। अब दूसरी, अब आते हैं दोस्तों इसकी समस्या के ऊपर। समस्या इतनी गंभीर है यार। सबसे पहले ये छोटा कमेंट लेते हैं, ये मैडम का कमेंट थोड़ा सा बड़ा है, इसको पढ़ने में थोड़ा सा टाइम लगेगा। छोटा कमेंट लेते हैं, फिर अभी बात करेंगे मैडम का कमेंट के ऊपर, लेकिन बात करेंगे। देखिए बनसा बनारसी लाल जी का है, इसका कमेंट है, सर सरकारी कर्मचारी हूँ, ध्यान से देखते जाना, अभी तुरंत समाधान मिलेगा इसमें। सरकारी कर्मचारी हूँ, लेकिन लॉकडाउन में दो दो पुत्रों का रोजगार, यानी इसका दो सन है, सन है जिस यानी बेटा है इनका, दो पुत्रों का रोजगार बंद हो गया, यानी इसका दो बेटा है जिसका रोजगार बंद हो गया, ठीक है जी, और लॉकडाउन में, और ये अब खुद सरकारी एम्प्लॉय है, ठीक है जी, चलिए हो गया। इसीलिए पूरा आर्थिक भार मेरे पर आ गया। देखिए जी कितनी दुखद बात है, पूरा आर्थिक भार इसके ऊपर आ गया बनारसी लाल जी के ऊपर, ठीक है जी। मेरा Hdfc bank का पर्सनल Loan चल रहा है, ठीक है जी, Hdfc bank का पर्सनल Loan चल रहा है, ठीक है, दो किस्त बकाया चल रहा है, ठीक है जी, दो किस्त बकाया चल रहा है। बैंक मेरे पर कार्रवाई करेगा सर, देखो बैंक मेरे पर कार्रवाई करेगा सर जी, यानी कमेंट में जवाब देना जी। देखिए कमेंट कमेंट में तो यार अब आपके लिए वीडियो ही आ गई, ठीक है जी, उससे बड़ी बात हो गई। अब देखिए यहाँ पर समस्या क्या है, आपने जैसा कि बताया दो किस्त आपका, इसका समाधान जो मैं बता रहा हूँ ध्यान से सुनना, अभी सभी लोग देख लेना। दो किस्त इसका बकाया चल रहा है। हाँ, सबसे पहला सोल्यूशन इसका ध्यान से देख लीजिएगा। आपको आप, आपका पर्सनल Loan है, ठीक है, अनसिक्योर Loan है, ध्यान से दो किस्त जैसे ही बकाया चल रहा है आपका, जैसे ही ध्यान से सुनिएगा, पहला किस्त, दूसरा किस्त, दूसरा किस्त का डेट जैसे ही निकल गया तो बैंक आपको कॉल पे पहला तो कॉल तो करेगा ही करेगा, लेकिन अभी आपको एटलीस्ट मेरी सलाह मानो तो एक किस्त आप पे कर दो। ये जो अभी तीसरा किस्त आने वाला है या दो किस्त आपने दिया तो नहीं है, लेकिन अभी एक किस्त आप कर क्या कर लो, पे कर लो। इससे क्या होगा आपका इधर ये दो किस्त दो बाउंस होने के बाद आपका ये रेगुलर हो, यहाँ आपका एनपीए होने के, अभी जो तीसरा भी यदि बाउंस हो गया आपका तो एनपीए वाली बात हो जाएगी, सिचुएशन बहुत ज़्यादा गंभीर हो जाएगा आपका। क्या होगा उससे, अभी आपका Loan क्या है दोस्तों, एस एम ए जीरो निकल गया आपका, एस एम ए वन भी निकल गया, क्योंकि इकसठ इकसठ दिन से लेके यहाँ पर क्या है, एस एम ए जीरो कब होता है, जीरो से लेके एक दिन से लेके तीस दिन तक और इकतीस दिन से लेके साठ दिन तक, ठीक है जी। ये हो गया एस एम ए, यानी दो किस्त आपका निकल चुका है, अब तीसरे में जाना है, यानी बहुत बड़ा एक्सीडेंट होने वाला है। तो एक्सीडेंट होने से पहले ही गाड़ी को आप संभाल लो, आप समझ समझ के बात को। तो अभी फटाफट आपको वन किस्त जो है, वन ई एम आई आपकी जो है, ये ई एम आई आप पे कर लो और Hdfc bank वाले शांत हो जाएंगे। फिर आपको करना क्या है अभी देख लीजिए। दूसरी बात, यदि आपका दो किस्त बाउंस भी हुआ है, लेकिन आप यहाँ पर एक और बात आती है जो RBI का ध्यान से सुनना, RBI का रिजोल्यूशन फ्रेमवर्क टू जीरो है, जिसके तहत आप moratorium या रीस्ट्रक्चरिंग ले सकते हैं, ठीक है जी, moratorium या रीस्ट्रक्चरिंग ले सकते हैं, लेकिन वो बैंक का सोल डिस्क्रिप्शन है, वो आपकी सारा चीज़ देखते हुए वो आपको moratorium या रीस्ट्रक्चरिंग दे देगा। यदि moratorium या रीस्ट्रक्चरिंग दे देता है और आप को आपको ठीक है moratorium दे देगा तो आपको ईएमआई पे करने की ज़रूरत नहीं है, रीस्ट्रक्चरिंग देगा तो आपकी ईएमआई क्या होगा, कम हो जाएगा, ठीक है जी। लेकिन लेकिन अब इसमें से एटलीस्ट जो है, या तो आप दूसरा किस्त होता तो ये पे हो पाती है तो आप पे कर लीजिए, चलिए ठीक है, दूसरा किस्त पे कर पाते हो, ये जो थर्ड वाली जो किस्त है, दो किस्त तो निकल ही गया, अब एक किस्त पे कर लीजिए, हो पाती है तो ठीक है बैंक। लेकिन इसको पे करने से पहले आप क्या कीजिए, बैंक से बात कीजिए, बैंक से क्या कीजिए, बैंक से बात कीजिए और उनको बोलिए जो अप्लाई करो रीस्ट्रक्चरिंग moratorium का हो जाता है तो ठीक है, नहीं दे होता है तो आप Loan को किसी तरह से रेगुलर कर लीजिए। उसके बाद हम लोग का प्रोग्राम ले लो, आप हम लोग का ये कोर्स ले लो और आप वीडियो बनाना स्टार्ट कर दो। Loan moratorium, Credit Card या जितनी भी जानकारी हम लोगों ने दी है, हम लोगों का वीडियो आती है उसी को ऊपर वीडियो बना दो, सारा चीज़ ले लो, ले लो इधर से कॉपी वॉपी कर लो, ठीक है। तो ये बात हो गई। अब दूसरी बात क्या है, और वीडियो बनाओगे तो हम लोग को कमेंट कर लेना, प्रमोट कर देंगे, व्हाट्सअप वगैरह कर लेना, थोड़े बहुत पैसा खर्चा होगा लेकिन हम लोग प्रमोट कर देंगे तो आपको ये, ये चिंता करने वाली बात नहीं। दूसरी बात आती है यार, ये स्वाति मैडम का कमेंट बड़ी लंबा लिखा हुआ है, लिखी हुई है। चलो जी कमेंट लेते हैं इनका। कमेंट में क्या करिए, hello sir please help me, मेरी प्रॉब्लम सीरियस है और पूरा पढ़कर ज़रूर रिप्लाई कीजिए, ठीक है जी। और मैं आपकी पिछले मैं आपकी वीडियो पिछले 2020 का moratorium से देख रही हूँ। मुझे 2020 में moratorium मेरी होम Loan पर मिली थी, ठीक है, होम Loan पर moratorium मिला था, 2020 से देख रहे हैं, बात अच्छी बात है, thank you इसके लिए। इसके बाद लेकिन सितंबर 2020 के बाद ईएमआई, ईएमआई भरी तो ईएमआई नहीं भरी, यानी सितंबर देखो इसका <clears throat> 1 मार्च 2020 से लेके 31 अगस्त 2020 तक moratorium था, लेकिन अब मैडम का सीन क्या है, 1 सितंबर 2020 से लेके अभी तक इसका ईएमआई नहीं भरा है, यानी सोच लो कितनी बड़ी ब्लांडर हो गया। अब ब्लांडर क्या हो गया यार, सिचुएशन ही ऐसी है, लोग भर ही नहीं पा रहे, ठीक है, यानी 2000 अभी तक नहीं भरी है, होम Loan डिफ़ॉल्ट हो गया और एनपीए करके बैंक ने पोजीशन ले लिया। अब देखो यार गजब हो गया, बैंक Loan डिफ़ॉल्ट हो गया, अब बैंक तो 23 मार्च 2021 के बाद से तो बैंकों के पास पावर आ गया अब एनपीए करके एनपीए वाली कार्रवाई करने का, ठीक है, एनपीए करके पोजीशन भी ले लिया बैंक ने, ठीक है, ले ली। और मेरी घर को, मेरा क्या लिख रहे हो आप, मेरा घर को नीलाम कर दिया, यानी इसके घर को भी यार ऑक्शन पर लगा दिया, यानी बेच दी बैंक ने, रिकवर बैंक ने इसका घर को क्या कर दिया, इसका घर को नीलाम कर दी। मैं और मेरी फैमिली बहुत परेशान है, ये बोल रही है मैं और मेरी फैमिली बहुत परेशान है और अब मैं किराए पर रह रही हूँ। देखो यार कितनी बड़ी दुखद बात है, अपने इनका घर चला चली गई मैडम का और अब ये किराए पे रह रही हैं, जॉब भी नहीं मिल पा रही है, जॉब भी नहीं मिल पा रही है, अब क्या करूँ, मेरी हेल्थ इशू है, हेल्थ की भी समस्या है मैडम का, ये मेरी हेल्थ इशू सीरियस है और कोरोना से, कोरोना के बची, कोरोना से बची, कोरोना भी मैडम को हो चुकी थी, जिसके बहुत दुखद बात है यार, बहुत पैसा खर्च हो गए, अब क्या करूं, मैं आपकी वीडियो डेली देखती हूं, 2020 की moratorium से, अच्छा 2020 के moratorium से देख रहे हैं, मैं बहुत बीमार रहती हूं और हेल्थ इशू है, अब क्या, अब क्या करूं, प्लीज़ बताइए, रिप्लाई ज़रूर करें, मैं आपकी वीडियो देखकर वीडियो बनानी शुरू की, प्लीज़ सपोर्ट मी। अच्छा चलो जी, आपकी समस्या क्या है देखिए जी, अच्छी बात है आपने स्टार्ट करी जो भी करी। चलिए देखिए अब यहाँ पर आप समस्या क्या है, देखिए RBI ने जो भी, एंड देखिए बैंक ने आपका Loan को, देखो जब आप ईएमआई नहीं पे करते हो तो बैंक आपको मौका देता है, मौका देता है। यदि आपका डिफ़ॉल्ट एक दिन से लेकर 90 डेज क्रॉस कर गया, 90 डेज का क्रॉस कर गया, तो इस 90 डेज क्रॉस करने के बाद वो बैंक Loan कहाँ चला जाता है, एनपीए में चला जाता है, ठीक है, एज पर RBI का जो नॉर्म्स है। तो बैंक क्या करती है, सिक्योर Loan के केस में बैंक बड़ी तेज़ी से कार्रवाई करती है, ठीक है जी, बहुत तेज़ी से कार्रवाई करती है सिक्योर Loan के केस में।
तो बैंक करती क्या है उस केस में, आपका जो जैसे मान लो गाड़ी है कोई, तो उसको सीज कर लेगा, सीजर नोटिस दे देगा दे देगा आपको। या फिर जैसे होम Loan है, होम Loan के केस में आपको दो नोटिस देगा, उसके बाद जो है हो गया काम बैंक का, ठीक है। लेकिन यहाँ पर आपको अभी क्या करनी चाहिए यार, आपका तो पूरा मामला ही हाथ से निकल गया, समझ गए। काफ़ी दुखद है, हम लोगों की संवेदना, हम लोगों की जो सहानुभूति आप लोगों के आपके साथ है। और अभी मैं जो जो हो सकता है वो मैं बता रहा हूँ। देखिए, जो चला गया वो चला गया। यदि आप बोल रहे हो पोजीशन लेके बैंक ने घर को नीलाम कर दिया, तो अब क्या हो सकता है, ठीक है। जब वो जो घर नीलाम हो गया उसका ऑनरशिप किसी और के पास चला गया, तो अब आप खुद समझिए, घर नीलाम हो गया मतलब समझो जब जब तक आप ऑनर थे, अभी तो आपने ईएमआई पे नहीं करी थी, पूरा हुआ नहीं था पूरा Loan आपका, तो उसका ऑनर कि कौन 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 था उसका, अभी आप फुल कंप्लीट ऑनर नहीं थे, उसका मेन जो है ऑनर क्या कौन था, बैंक था, ठीक है जी। अब जब बैंक का पूरा पैसा आप दे देते, Loan भर देते, तो पूरा का पूरा बैंक वो आपको फ्री होल्ड कर देता, ठीक है जी, आपको वो दे देता सारा चीज़। अब यहाँ तो पोजीशन लेके बैंक ने घर को ही नीलाम कर दिया, नीलाम कर दिया, इसका मतलब क्या हुआ, जो जिस पार्टी ने उस होम उस घर को खरीदा, जो आपका घर था बैंक के ऑक्शन में, उसका ऑनर वो हो गया है, समझ गए बात को, वो ऑनर हो गया। अब इस हाथ आपके हाथ में कुछ भी नहीं है, ठीक है। अब समाधान क्या है, समाधान ये है, जो अभी आपने बोला किराए पे रह रहे हैं, किराए पे रह रहे हैं, रेंट पे रह रहे हैं, ठीक है जी, और आपको हेल्थ की भी इशू है। और अब देखिए, ज़्यादा मानसिक मेंटल परेशानी मत लो, मेंटल प्रॉब्लम, मानसिक परेशानी मत लो, टेंशन मत लो, हमेशा खुश रहो। समस्या बहुत गंभीर है। अब आपको इनकम पर फोकस करनी चाहिए, अर्निंग पर फोकस करनी। खुद सोचिए ना, आपकी समस्या हेल्थ भी इशू है, हेल्थ इशू है, मेडिकल इशू है। अब कहीं भी जाओगे, कोई मेडिसिन लेने के लिए जाओगे, वहाँ आपको क्या पड़ने वाला है बताओ, वहाँ आपको मनी की ज़रूरत पड़ेगी दोस्तों, पैसे की ज़रूरत पड़ेगी। जब पैसा रहेगा तभी तो आप कोई मेडिसिन लोगे, ठीक है। अब अब पैसे ही नहीं है, चलो रेंट पे रह रहे हैं, लेकिन रह घर तो है, अब वो किसी तरह से आप कर लेंगे। लेकिन जब आपके पास पैसा आने लगेगा, इनकम आने लगेगा और काम करने लगोगे, अभी कौन सा काम मैं बताऊंगा, इनकम आने लगेगा तो फिर आप क्या करोगे, अभी आप रेंट पे रह रहे हो, ठीक है, अब तो फिर आप इनकम आएगी तो फिर आप क्या करोगे, खुद का घर खरीद लोगे, बिना Loan भी लेने की भी जरूरत नहीं पड़ेगी, कोई होम Loan लेने की जरूरत नहीं है। आप क्या करोगे, घर खरीद लोगे, आपका अपना घर होगा, ओन्ड होम होगा, घर होगा, फ्लैट होगा, ठीक है। तो घर खरीद लोगे तो फिर आपका रेंट वाली प्रॉब्लम खत्म हो जाएगी। लेकिन उसके लिए करना क्या है, उसके लिए तो काम तो करना पड़ेगा, या तो जॉब कीजिए या कोई बिजनेस कीजिए, ठीक है जी। अब देखिए जॉब भी नहीं मिल पा रही है तो देखिए अभी आप क्या कर सकते हैं, यूट्यूब पर आप यूट्यूब पर आप क्या कर सकते हैं, अपना एक यूट्यूब चैनल खोल लो, यूट्यूब चैनल ओपन स्टार्ट कर लो, ठीक है जी। हम लोगों से जो सपोर्ट होगा हम लोग वो सपोर्ट आपको क्या करेंगे, प्रोवाइड कर देंगे।
और आप वीडियो बनाओ, लोगों को जानकारी दो, आपको Loan वगैरह का हो गया या जो कोई भी जानकारी है, ठीक है। और हम लोगों का ये यूट्यूब वाला जो कोर्स है ये ज्वाइन कर लो, हम लोग प्रमोट भी कर देंगे। अभी ऑफर चल रही है तो आपको लगभग पाँच छः सौ रुपये में आपका काम हो जाएगा, प्रमोशन भी कर देंगे, वीडियो पर थोड़े बहुत व्यूज भी आने लगेगा, धीरे धीरे वीडियो अच्छा बनाओगे, लोग खुश रहेंगे आपके वीडियो से, तो फिर जो है आपको लोग प्यार मोहब्बत भी देंगे, ठीक है जी। तो ये सारी चीज़ें हैं। कहने का मतलब क्या है, जो आपको काम करना पड़ेगा। हम लोग का इधर से ज्वाइन कर लीजिए, ऑनलाइन कोर्स स्टार्ट कर लो ये, और सर्विस ले लीजिए इधर से, हम लोग प्रमोट कर देंगे। वेबसाइट वगैरह बना लो, ब्लॉग वगैरह यदि आपका है आता है तो ब्लॉग भी स्टार्ट कर लो, वेबसाइट बना लो, ब्लॉग बना लो। यूट्यूब चैनल तो ज़रूरी है, यूट्यूब चैनल और वेबसाइट दोस्तों, वेबसाइट नहीं तो ब्लॉग तो ज़रूरी है ही आपके लिए। और इतना चीज़ यदि होगा तो आप ये सोच लेना आपकी गाड़ी चलेगी नहीं, दौड़ेगी, समझ के बात को, दौड़ेगी। इसीलिए स्टार्ट कर लो। ये ऑफर है, ये ऑफर हम लोग का क्लोज हो जाएगा, कल मंडे है, कल ये ऑफर 599 वाला ऑफर क्लोज होगा। ये अराउंड पड़ेगा आपको, फिर रेगुलर प्राइस पड़ेगा 1700 से लेके ये दो हज़ार इक्कीस सौ के बीच में पड़ेगा, ठीक है जी। ये ऑफर क्लोज होगा, समझ के बात को। तो इसी के साथ इस वीडियो को कर देते हैं फिनिश। वीडियो देखने के लिए आपसे दिल से बहुत बहुत धन्यवाद। स्टार्ट कर लेना, ऑफर चल रही है, और यहाँ से ऑनलाइन पेमेंट करके करने के बाद हम लोग की तरफ से कॉल आ जाएगा, वीडियो बनाना स्टार्ट कर देना, हम लोग प्रमोट कर देंगे, लोग देखेंगे, प्यार मोहब्बत देंगे, वीडियो आपका लोग देखेंगे, लोगों को फ़ायदा होगा तो डेली देखेंगे आपका वीडियो, ठीक है जी। ये सोल्यूशन है। अब टेंशन मत लो, अब जो हो गया हो गया, जो आपके हाथ से निकल गया वो आपके हाथ में आने में बहुत टाइम लगेगा। बेहतर है उतना थोड़ी मेहनत कर लो, छः महीना साल भर मेहनत करोगे, जी जान लगा के मेहनत करोगे। लोग देखते हो ऐसे आपको नहीं कुछ भी आता है तो हमारा वीडियो देखो, Arallywood का वीडियो देखो, ठीक उसी तरह से वीडियो बना लो, कॉपी वॉपी कर लो, ठीक है। इतना तो देते हैं, लेकिन कॉपी तभी कर सकते हो जब आप हम लोगों का कोर्स वगैरह लोगे, क्योंकि आपको परमिशन रहेगा, अथॉरिटी रहेगी, तभी आप करोगे। ऐसे करोगे तो फिर हम लोग का सिस्टम पे वो ऑटोमेटिक आ जाएगा इधर, तो फिर दिक्कत हो जाएगी आपको, स्ट्राइक स्ट्राइक आ जाएगा। तो वो सारी चीज़ नहीं करना है, परमिशन लेके करोगे कोई ऐसे कोई दिक्कत परेशानी वाली बात नहीं है, ठीक है। तो यहाँ से इसी के साथ वीडियो करते हैं फिनिश। वीडियो स्टार्ट कर लेना, यूट्यूब चैनल वगैरह खोलो जिस और फटाफट हम लोग के साथ स्टार्ट हो जाए, ज्वाइन कर लो, ठीक है। ज्वाइन करोगे फायदे में रहोगे, नहीं तो ज़िंदगी भर पछताते रहेंगे, कोई समस्या नहीं मिलेगा, समाधान कहीं नहीं मिलने वाला है, इसलिए Arallywood पर ही समाधान मिलेगा। और हाँ, जाते जाते आप सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद, शुक्रिया, thank you. Start कर लेना, फिर बता रहा हूँ, ठीक है। चलिए इसी के साथ वीडियो फिनिश।